नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. माता रानी के आगमन की तैयारी जोर शोर पे है और माता रानी के घर आने से पहले हम घर को सफाई हो रही है हम सबों के घर में, और साथ ही उनको मनाने के लिए बहुत सारे हम प्रयास करते हैं, लेकिन जाने अनजाने कुछ चीज़ें कहीं आपसे छूट ना जाए, इसके लिए आज हम छोटा सा जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं। वीडियो के अंत तक बने रहें। हालांकि आज हम आपको वीडियो में ये भी बताएंगे कि कलश स्थापना कब करें, शुभ मुहूर्त क्या है और साथ ही कौन सी तिथि को कौन से पूजा मनाया जाएगा, महाअष्टमी महानवमी कब है और किस दिन है माँ ब्रह्मचारिणी माँ कालरात्रि की आराधना। तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले तो ये जानेंगे कि इस बार की जो नवरात्र है वो बहुत खास हो रहा है, क्योंकि इस बार दो आश्विन माह है और अभी हम अधिक मास, जिसे हम पुरुषोत्तम मास कहते हैं, जो हर एक तीन साल के बाद आता है, लेकिन इस बार दो आश्विन का माह होना बहुत ही शुभ संयोग लेकर आया है। तो इस समय आपके घर की साफ सफाई से ही जुड़ी हुई कुछ बातें आपके साथ साझा करेंगे। देखिए, घर में सुख शांति समृद्धि लाने के लिए हम तरह तरह के उपाय करते हैं। घरों की सफाई होती है, वास्तु का भी ठीक करते हैं, लेकिन जाने अनजाने कुछ चीज़ें छूट ना जाए और माँ का आशीर्वाद हम पे बना रहे। क्या करेंगे? सबसे पहले तो आप पूरे घर की जब सफाई करवाइएगा तो अपने छत को मत भूल जाइएगा, क्योंकि छत पर आप कभी-कभी तो इतना सारा घर का सामान होता है ना, जितना पुराना सामान छत पर ही इकट्ठा करते हैं, कबाड़ जिसे कहते हैं। कभी-कभी एक रूम ही होता है, स्टोर रूम कहते हैं उसको, उसका नाम होता है स्टोर रूम। लेकिन स्टोर क्या होता है, जितनी पुरानी चीज़ें हैं जिसको कभी यूज ही नहीं करना है, ऐसे ऐसे सामान हम रख देते हैं। अगर आपको लगे कि ये सामान भविष्य में आप यूज़ नहीं करने वाले, तो या तो आप किसी को दे दें जो ठीक करा के इसे यूज कर सके, या फिर घर से बाहर का रास्ता निकाल दें। घर में टूटा हुआ आईना बिल्कुल भी मत रखिए, ये सबसे बड़ा वास्तु दोष पैदा करता है। और इस आईना को घर से बाहर निकालें, कहीं मिट्टी में दबा दें, ध्यान रखें बहुत ही सावधानी के साथ। और दूसरी बात, घर में टूटी फूटी हुई चप्पल, टूटे हुए अलमारी, टूटे हुए कुर्सी, टेबल या तो ठीक करवाएं या किसी और को दे दें या बाहर निकाल दें घर से, कोई ना कोई तो उठा कर ले ही जाएगा जो ठीक करवा के यूज कर सके। अब घड़ी है, अगर पुरानी घड़ी है, बार बार स्लो हो जाती है, तो देखिए घड़ी स्लो कभी नहीं चलना चाहिए, जब भी चले फास्ट चले, ये ज़्यादा अच्छा है, ये शुभ होता है। लेकिन स्लो घड़ी चलने का मतलब है आप बहुत पीछे चल रहे हैं समय से, ये अच्छी बात नहीं है। दूसरी बात, अगर घड़ी आपका जैसे घड़ी का कांच टूट गया है, घड़ी बहुत ज़्यादा धुंधली है, बहुत पुरानी है, ऐसे घड़ी को बाहर निकाल दे, क्योंकि ये घड़ी घर में वास्तु दोष पैदा करता है। टूटे फूटे हुए चप्पल वगैरह, बहुत पुराने फटे हुए कपड़े हैं, आपने कपड़े के बंडल बांध के रखे हुए हैं, ये सब हटाइए, क्योंकि ये कपड़े के बंडल आपके भाग्य को बांध देता है। वैसे भी किसी चीज़ का बंडल नहीं रखना चाहिए घर में बांध कर, खासकर मोटली जिसे कहते हैं। दूसरी बात, आपके घर में अगर आपको लगता है ऊन का गोला है, रस्सी का गोला है, ये सभी चीज़ें आप घर से बाहर करें, क्योंकि गोला कभी भी अच्छा नहीं होता। ये आपके भाग्य को बांध देता है, जो शायद बहुत मुश्किल लगती है इसे खुलने में। जितने भी कबाड़ हैं उसको घर का बाहर का रास्ता दिखाएं, घर के मकड़ी के जाले ज़रूर सफाई करें और इसके साथ ही पुराना टूटा हुआ झाड़ू वगैरह सब हटा दें, क्योंकि माता रानी जब आएगी आप घर की सफाई तो करेंगे, पर कुछ चीज़ें होती हैं जैसे टूटे हुए दीपक हैं, टूटे हुए मूर्ति हैं, पुरानी फटी हुई तस्वीर है, ये सभी चीज़ें घर में मत रखिए। जो भी चीज़ आपको लगे कि यूज का नहीं है वो बिल्कुल भी ना रखें, ये वास्तु दोष पैदा करता है। और आप भी नहीं चाहेंगे कि जब आपके घर माता रानी आए तो गंदी खराब चीज़ें आपके घर में रहे और माता रानी को अच्छा ना लगे। तो घर की सफाई इसी बहाने तो पर्व त्यौहार आते हैं कि हम घर की सफाई करें, कुछ चीज़ों को हटाएं और नई चीज़ें घर में आएँ, कुछ अच्छी चीज़ें हों। हम फेस्टिवल मनाते हैं खुशियाँ आने के लिए, तो खुशियाँ आ रही हैं आपके घर तक दस्तक दे रही है, इसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए। और अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।